नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news में। भारत में बहुत जल्द आने वाली हैं उड़ने वाली बसें। भारत बहुत जल्द विकसित होने वाला है और भारत कहीं ना कहीं एक ऐसी अर्थव्यवस्था के रूप में उभरने वाला है जिसको सुनने के बाद आप चौंक जाएंगे। जी हां दर्शकों, यहां पर नितिन गडकरी ने एक बड़ा फैसला किया और नितिन गडकरी ने एक बड़ी बात यहां पर कह दी। उन्होंने कहा कि भारत में जल्द आने वाली है उड़ने वाली बस। नितिन गडकरी ने बताया कि बदलेगा सफर करने का तरीका। जी हां, यहां पर साफ तौर पर एक के बाद एक बड़ी सौगात लोकसभा चुनाव 2024 के पहले पहले नितिन गडकरी हम सभी देशवासियों को देने वाले हैं। यहाँ पर एक बड़ा वायदा किया है कि बहुत जल्द जो है यहाँ पर आपका सफर जो है बहुत रोमांचक हो जाएगा और कहीं ना कहीं आप अपने सफर को कार के साथ उड़कर कर सकते हैं। देखिए, केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि सिर्फ सड़कों पर ही नहीं काम हो रहा है, बल्कि टेक्नोलॉजी हमारे जल्द ही आपका सफर और आसान कर देगी। इलेक्ट्रिक जो कारें हैं वो कहीं ना कहीं बढ़ा दी जाएंगी और इलेक्ट्रिक कारों की बढ़ती संख्या को लेकर उन्होंने कहा कि यह शुरुआत है और आने वाले समय में कई सारे बदलाव देखने को मिलेंगे। पहला बदलाव क्या है? नितिन गडकरी ने कहा कि भारत में जल्द आएंगी उड़ने वाली बसें। बसें की बात कर दी है। दूसरा क्या है? हाइड्रोजन कार से सफर और भी आसान हो जाएगा। सौ रुपए में चार सौ किलोमीटर आप जा पाएंगे, यानी कि दूसरा सबसे बड़ा ऐलान आपके लिए ये कर दिया है। तीसरा ऐलान क्या है? इलेक्ट्रिक गाड़ियों गाड़ियों की जो है वो संख्या बढ़ा दी जाएगी। और गडकरी ने बताया पूरा फ्यूचर प्लान, यहां पर साफ तौर पर बता दिया कि आने वाले समय में और क्या-क्या हो सक-, हो सकता है। उन्होंने कह दिया है कि आप सौ रुपए में तीन सौ से चार सौ किलोमीटर जाएंगे। इसके साथ साथ आप उड़ने वाली जो बसें होती हैं उनमें आप सफर कर पाएंगे। इसके साथ साथ आने वाले समय में जो है इथेनॉल से चलने वाले स्कूटर आएंगे। गडकरी ने कहा कि जब मैं इलेक्ट्रिक कार और गाड़ियों की बात करता हूं तो मुझसे सवाल पूछे जाते थे, मुझे कहा जाता था कि बीच में बैटरी खत्म हो गई तो क्या होगा। अब कई इलेक्ट्रिक कार टू व्हीली जो पहिए वाली होती है व्हीलर आ गई हैं और कहीं ना कहीं आने वाले समय में हम सारी चीजों पर काम कर रहे हैं और भारत को जो है एक बेहतरीन भारत बनाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आप बताइए, यहाँ पर सबसे बड़ी बात कह दी कि अब दिल्ली से जयपुर, दिल्ली से देहरादून और दिल्ली से हरिद्वार पहुंचने में आपको सिर्फ दो घंटे लगेंगे। इस तरीके का भी काम किया जा रहा है। दर्शकों, आप बताइए कि नितिन गडकरी ने जो बड़ा वायदा किया है कि उड़ने वाली बस आएगी, क्या आप इससे सहमत हैं? क्या सच में बीजेपी पार्टी उड़ने वाली बस को हम सभी को प्रदान कर पाएगी? क्या सच में हमारा सफर आसान होने वाला है? क्या सच में हम उड़ने वाले हैं? आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज की इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देखते रहिए SPN9news।